चन्डिगड के सेक्टर 61 के स्टेट कॉपरेटिव बैंक में आज यानि सोमवार को एक नकाप पोश गुश गया आते ही उसने गन पॉइंट पर 10 लाख रुपे लूट लिये घटना के बाद बैंक में दहशत का माहौल बन गया सूचना पर पुलिस भी मौके पर पहुँची लूट की घटना सिसी टीवी में कैद हो गई है आपको बता दे कि पुलिस द्वारा आसपास के सिसी टीवी कैमरों की फुटेज भी खंगाली जा रही है साथी आसपास के इलाकों में नाका बंदी भी कर दी गई है बताया जा रहा है कि नकाप पोश्ट ने बैंक में घुसकर करमचारियों को बताया कि वह अपने खाते की डीटेल लेने के लिए यहां आए है इसी दोरान उसने मौका पाकर करमचारियों पर गन तान दी और लगबग 10 लाक रुपए लेकर फरार हो गया इसके बाद बैंक के अधिकारियों ने पुलिस को सूचना दी सीसी टीवी में कैद आरोपित की पहचान के लिए पुलिस पुराने केसों को भी खंगाल रही है बतादे चले कि चंडीगर्ड में लूट की वारदात सामने आई है और हैरत की बात ये है कि सेक्टर 61 के कोपरेटिव बैंक में इस वारदात को अंजाम दिया गया है जो कि पुलिस चोकी से सटा हुआ है वहीं बैंक करमचारियों की मानी जाये तो एक यूवक पिस्तॉल लिए बैंक में दाखिल होता है और बैंक करमचारियों को धमकाते हुए पिस्तॉल की नौक पर पैसे की मांग रखता है जिसके बाद डरा हुआ बैंक स्टाफ पैसों से भरा हुआ बैंक यूवक को पकड़ा आता है तुरंद बाद बैंक से सटी पुलिस चोकी में जानकारी दी जाती है बैंक करमचारियों के अनुसार यूवक काफी पढ़ा लिखा था और बैंक में आकर उसने अंग्रेजी में बात की चंडीगर से सौरफ शर्मा की रिपोर्ट अभी हम इन्वेस्टिगेशन कम होता है यह वो कर रहे हैं उसके बाद अपर बैंक के कामरी जलते हैं ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बैल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल बैंक्वेट्स लाए हैं इंकरिडबर मैर्च पलेस राज घराना आथ एंअथ वाल ज्वेटी गार अधना यह वुद्व गरनाथ JBD Banquets Enterprise